हेलो गाइज, स्वागत है आपके अपने YouTube channel only regular study में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कक्षा 10th का VVI objective question science subject का चैप्टर नंबर 9 अनुवांशिकता एवं जैव विकास को कवर करने वाला हूं। यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के वीडियो का सबसे पहला प्रश्न है, जीव की जीनी संरचना को कहते हैं। तो इसका पहला ऑप्शन है जीन प्रारूप, दूसरा ऑप्शन है लक्षण प्रारूप, तीसरा ऑप्शन है समजात और चौथा ऑप्शन है समवर्ती। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए जीन प्रारूप। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, समरूप अंग होते हैं। तो इसका पहला ऑप्शन है कार्य में समान, दूसरा ऑप्शन है रचना में समान, तीसरा ऑप्शन है रचना व कार्य दोनों में समान और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए कार्य में समान। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री, समजात अंग होते हैं। तो इसका पहला ऑप्शन है कार्य में समान, दूसरा ऑप्शन है रचना में समान, तीसरा ऑप्शन है रचना व कार्य दोनों में समान और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी रचना में समान। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर, हीमोफीलिया में। तो इसका पहला ऑप्शन है हीमोलिसिस होता है, दूसरा ऑप्शन है रक्त का थक्का नहीं बनता है, तीसरा ऑप्शन है आरबीसी से चिपक जाते हैं और चौथा ऑप्शन है डब्ल्यूबीसी कोशिका भक्षी हो जाते हैं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी रक्त का थक्का नहीं बनता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, कोशिका में पाए जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ है। इसका पहला ऑप्शन है प्रोटीन, दूसरा ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, तीसरा ऑप्शन है आरएनए और चौथा ऑप्शन है डीएनए। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी डीएनए। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जीन है। तो इसका पहला ऑप्शन है डीएनए का एक भाग, दूसरा ऑप्शन है आरएनए का एक भाग, तीसरा ऑप्शन है क्रोमोसोम का एक भाग और चौथा ऑप्शन है यकृत का एक भाग। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए डीएनए का एक भाग। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, मानव में कितने अमीनो एसिड पाए जाते हैं? तो इसका पहला ऑप्शन है बारह, दूसरा ऑप्शन है पंद्रह, तीसरा ऑप्शन है बीस और चौथा ऑप्शन है इक्कीस। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी बीस। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, अनुवांशिकी उत्परिवर्तन होता है। तो इसका पहला ऑप्शन है क्रोमोसोम, दूसरा ऑप्शन है राइबोसोम, तीसरा ऑप्शन है डीएनए और चौथा ऑप्शन है आरएनए। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए क्रोमोसोम।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, जीन कहाँ स्थित होते हैं? तो इसका पहला ऑप्शन है राइबोसोम में, दूसरा ऑप्शन है गर्भाशय में, तीसरा ऑप्शन है हरित लवकों में और चौथा ऑप्शन है गुणसूत्रों में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, गुणसूत्रों में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, अनुवांशिकी इकाइयां हैं। तो इसका पहला ऑप्शन है लाइसोसोम, दूसरा ऑप्शन है जीन, तीसरा ऑप्शन है राइबोसोम और चौथा ऑप्शन है क्रोमोसोम। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, जीन। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।